ह्यूमन की चाहत क्या है, मनुष्य की चाहत क्या है, असली चाहत क्या है। तो सीढ़ी होना तो ठीक है, पर ये सीढ़ी जा कहाँ रही है ये जानना बहुत जरूरी है। ये मैं कहता हूं सब लोगों से कि भाई सीढ़ी चढ़ना है तुमको चढ़ो, बड़े शौक से चढ़ो, एक नहीं दस चढ़ो, पर ये जा कहाँ रही है? ये जो दुनिया की सीढ़ी है ये तो ऐसा लगता है कि ऊपर जाती है और तुमको लगता है कि तुम ऊपर जा रहे हो और दरअसल में आ रहे नीचे है, और आपको अपने आप को वहीं पाते हो जहां से चालू किया, और फिर कोशिश करते हो, फिर चढ़ते हो, परंतु फिर अपने आप को वहीं पाते हो जहां पाए। मैंने बहुत लोगों से बात की हुई। जब मैं छोटा था तो मैं गया, कई जगह गया और बहुत रईस लोग थे, तो मैं उनकी तरफ देखता था और जो दुख किसी को भी सताते हैं उनको भी सताते थे। एक, एक व्यक्ति को मैं देखने के लिए गया बम्बई में, बहुत साल हो गए, तो उनका बड़ा आलीशान आलीशानदार मकान, कारें, मतलब इतनी शान मैंने <laughs> उस समय तो फिल्मों में भी नहीं हुआ करती थी, मतलब इतनी शान, तो बेशुमार दौलत। तो मेरे, मैं, मैं ज़्यादा मेरी उम्र नहीं थी तो मेरे को भी ख्याल आया कि आ, ये व्यक्ति कैसा होगा, तो इतना अमीर है, इतना रईस है। आ, हम हमारे पास तो उस समय एक ही कार थी या दो कारें थी और इसके पास तो दसियों कारें हैं, तो बहुत ही अमीर है। तो गए, ऊपर गए, एक मंजिला, उस समय तो एलिवेटर, उसके उसके मकान में एलिवेटर थे, तो बाप रे बाप कितने मंजिल का मकान है। तो एलिवेटर में गए, ऊपर गए, ऊपर गए, एलिवेटर से निकले, आलीशानदार ये बेडरूम लेवल, आलीशानदार जगह है, बेडरूम में गए, वहाँ अस्पताल पलंग लगा हुआ, तो बेचारे बहुत बीमार थे, अस्पताल पलंग लगा हुआ, ऑक्सीजन, नर्स खड़ी हुई। तो पहले तो मेरे को ये वही, ये क्या है, इतना रईस आदमी इस पलंग पे लेटा हुआ है, ये हो नहीं सकता। मतलब वो सफ़ेद कपड़े, बाल बने हुए नहीं, ये हो नहीं सकता, ये कोई और होगा।
तो उनका रिश्तेदार हो कोई। फिर किसी ने कहा नहीं यही हैं। तो मैं गया उनके पास, बैठा, मैंने कहा कहिए। तो बहुत मेहनत करने के बाद जो कुछ वो कह पाए वो यही था कि कुछ ऐसी चीज़ बोल दो <laughs> कि हम स्वर्ग चले जाएं। तो मैंने कुछ सुनाया, मैंने कहा कि अभी भी ये श्वास तुम्हारे अंदर आ रहा है, जा रहा है, इसको पहचानो, क्या है ये। खैर बहुत सोचा मैंने, फिर शाम को भी मैं सोचता रहा इसी बारे में कि प्रकृति के लिए कोई कोई रईस नहीं है और प्रकृति के लिए कोई गरीब नहीं है। बात सिर्फ रईस की नहीं है, गरीब भी कोई नहीं। आम का पेड़ है, वो किसी को डिस्काउंट नहीं देता और सबको डिस्काउंट देता है। उसका फल जैसा है, कोई अमीर चखे, गरीब चखे, चिड़िया चखे, बंदर चखे, पर मनुष्य के लिए सब अलग अलग, सब अलग अलग। तो कोई भी हम हों, कोई भी हों, कॉर्पोरेट वर्ल्ड के हों, धार्मिक वर्ल्ड के हों, उन संस्थाओं के हो जो अच्छा काम कर रही हैं संसार के अंदर, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन से हों, लॉ इन्फोर्समेंट से हों, एग्जीक्यूटिव से हों, जुडिशल से हों, किसी भी दायरे से हम हों, पर हम हैं कौन? मतलब कॉमन डिनोमिनेटर हमारा क्या है कि हम सबसे पहले मनुष्य हैं। और मनुष्य का धर्म और जो संसार में हमको हमारा फर्ज बताया जाता है, परंतु जो हमारा धर्म है अगर उसको हम नहीं समझ पाए, अपने आप को नहीं समझ पाए, तो फिर सा, सा, सारी पिक्चर हमको मालूम नहीं है। हमारी संसार के अंदर क्या जिम्मेवारियां हैं ये हमको मालूम नहीं है, पर अपनी जिम्मेवारी अपनी तरफ क्या है जब तक ये नहीं मालूम होगा तब तक और चीज़ों का पता नहीं लगेगा। तो मनुष्य मनुष्य अपने आप को समझे, तभी और चीज़ों को समझ पाएगा वो, परंतु वो और चीज़ों को पहले समझना चाहता है। तो शांति तो किसी भी चीज़ में मदद करेगी, क्योंकि आदमी अब अपने आप को जानता है। उस नक्शे में, क्योंकि जो नक्शा है सब, उसमें ये बहुत ज़रूरी है नक्शे में ये मालूम करना कि आप उस नक्शे में कहाँ हैं। उसके बाद आप अपना डेस्टिनेशन कहीं भी बना सकते हैं और वहाँ कैसे पहुँचेंगे उसका आप रास्ता बना सकते हैं। परंतु अगर आपको यही नहीं मालूम कि आप कहाँ हैं, तो आप कैसे वो ट्रैक बनाएंगे जहाँ आप पहुँचना चाहते हैं। तो सबसे सबसे बड़ी बात, और मैं यही कह रहा हूँ, तो जो मैं कह रहा हूँ वो सक्सेस के विरुद्ध नहीं है, वो असली सक्सेस हम कैसे हासिल करें उसके प्रति है।